तमाम मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स को Veggies Home Kitchen Garden में बहुत बहुत खुश आमदीद। मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स, इस वक्त आप जो ये दो पैकेट्स देख रहे हैं, ये दोनों ही okra के Seeds हैं। मेरे पास मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स दो वैरायटीज़ के okra के Seeds हैं जो कि मैंने घर ही में सेव किए हुए हैं। जैसे ही आपको ये इस पैकेट में मेरे मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स ये जो मैंने सीड सेव किए हुए हैं, ये हरी Bhindi है, हमारी लोकल है, Green Okra है। जैसे ही है देखें आप, ये आपको आवाज़ भी आ रही होगी। और दूसरे पैकेट में मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स ये Red Okra है। पिछले साल मैंने Red Okra के Seeds लगाए थे। हरी Bhindi तो मैं हर साल लगाता ही लगाता हूँ। तो इसका Red Okra का ज़रा टेस्ट चेक किया जाए कि कैसा इसका टेस्ट होता है। घर में हार्वेस्ट भी की और इसका टेस्ट भी इंजॉय किया, और टेस्ट इंजॉय करने के साथ साथ इसके Red Okra के Seeds भी घर में सेव किए। तो मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं दोनों ही Seeds हैं, Green Okra और Red Okra के Seeds लगाऊंगा और घर के सेव किए हुए Seeds हैं, और देखेंगे कि घर के जो सीड सेव किए हुए Seeds हैं सात दिन के अंदर जर्मिनेट होते हैं कि नहीं होते हैं। नॉर्मली जो घर के जो सीड सेव किए होते हैं तकरीबन सात दिन में जर्मिनेट होने चाहिए। अगर बाज़ार के आप Seeds लगाएंगे तो दस से पंद्रह दिन लगते हैं सीड जर्मिनेशन में। अब दोनों ही मेरे पास अवेलेबिलिटी है, बेतहाशा मेरे पास घर के Seeds हैं, तो उसमें मैं Comparison भी करूंगा कि कौन से जल्दी सीड जर्मिनेट होते हैं, Green Okra के हमारी लोकल या Red Okra के, और किसकी बेहतर ग्रोथ होती है, सीडलिंग किसकी जल्दी तैयार होती है, बाद में प्लांट्स किसके तैयार होते हैं, कौन सा बगैर डिजीज़ के जिस पे आपकी Bhindi है okra लगती है। तो ये सारी की सारी स्टेप बाय स्टेप मेरी गार्डनिंग फ्रेंड्स वीडियो आती रहेंगी। तो आज इस वीडियो में दोनों ही मैं Seeds लगाऊंगा। Seeds मैंने निकाली हुए हैं, सीड में ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों एक ही कलर के Seeds हैं जैसे होते हैं। ये मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स ये Red Okra के, के Seeds हैं, ये मैंने निकाले हुए हैं जैसे आप ये देख रहे हैं। एक पैकेट में ये है और दूसरा जो पैकेट है इसमें ये मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स ये Green Okra है। जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में कहा था कि घर के लगाए हुए Seeds हैं वो सात दिन के अंदर अंदर जर्मिनेट होने चाहिए। और इस वक्त मेरे गार्डन फ्रेंड्स साहब ये, ये Red Okra, ये Red Okra और ये Green Okra, दोनों ही सीड जर्मिनेट हुए हैं विद इन ऑफ फाइव डेज, यानी पाँच दिन के अंदर अंदर मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स दोनों ही सीड जर्मिनेट हुए हैं। सीड लगाते वक्त बेचार कोई फ़र्क नहीं था, लेकिन अब आप देखें दोनों में नुमाया फ़र्क है। जैसे ये Red Okra है, इसमें आपको ये रेड रेड कलर की ये वेन्स नज़र आ रही हैं, और ये Green Okra है, ये टोटली ग्रीन है। ऊपर से भी मैं अगर कैमरा करूं क्लोज है तो ऊपर से आपको रेड रेड ये रेड रेड थोड़ा सा नज़र आ रहा होगा, और साइन ये टोटली ग्रीन है। वैसे तो मैंने बाजार टैग लगाया हुआ है। तो मेरे गार्डन फ्रेंड्स ये तो पहला Comparison में पहला स्टेप हो गया कि सीड क्वालिटी, मेन फैक्टर था कि सीड क्वालिटी चेक किया जाए Comparison में। अब Comparison tips में सेकंड स्टेप है आपकी garden soil, कि किस तरह की garden soil हो जिसमें आपकी बाद में हेल्थी जो सीडलिंग है, पनीरी है, वो तैयार हो। तो सेकंड स्टेप की तरफ जाने से पहले जिन मेरे गार्डन फ्रेंड्स ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ नोटिफिकेशन बटन को भी प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो से आप इन टच रहें। मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स, ये एक तरह की लर्निंग वीडियो है जिसमें हम अपने गार्डनिंग फ्रेंड्स को, ख़ासतौर पे जो न्यू कमर्स हैं, जो कि जिनको gardening का शौक़ है और वो घर में सीड लगाना चाहते हैं, ना कि वेजिटेबल्स के हैं बल्कि फ्लावर्स के हैं, आसानी Seeds लगाएं। क्योंकि अक्सर लोगों को पता नहीं होता कि सीड कैसे लगाए जाएं। जब सीड लगाते हैं तो फिर पनीरी किस वक्त ट्रांसप्लांट की जाए। कुछ लोग बहुत जल्दी कर देते हैं, ट्रांसप्लांट कर देते हैं, कुछ बहुत लेट हो जाते हैं ट्रांसप्लांट करते वक्त, जिस लिए उनके जो प्लांट्स की है हेल्थी ग्रोथ नहीं होती। तो अब चलते हैं मेरे गार्डन फ्रेंड्स ज़रा सेकंड स्टेप की तरफ। मेरे गार्डन फ्रेंड्स, ये दो पॉट्स में, सात इंच के पॉट में है। अभी मैं इसमें ये सारी चीज़ें मैंने मैटर मिक्सअप कर लिया हुआ, जस्ट मैंने सीड लगानी है। अब मैं रेशियो बताता हूँ कि कौन सी रेशियो लगानी है। मैंने फोर्टी परसेंट मैंने garden soil ली है, नॉर्मल गार्डन आपकी मिट्टी है। ट्वेंटी परसेंट मेरे गार्डन फ्रेंड्स ये गोबर है, ये गोबर की खाद, ये सॉरी पत्तों की खाद है ये वाली। ये ट्वेंटी परसेंट ये गोबर की खाद दी हुई है, वो गोबर है। टेन परसेंट मैंने गार्डन फ्रेंड्स ये कोकोपीट है, और दस ही परसेंट इनमें रेत मिक्स है। यानी हंड्रेड का कॉम्बिनेशन है, फोर्टी ट्वेंटी पत्तों की खाद, ट्वेंटी गोबर है, दस दस परसेंट कोकोपीट है। कोकोपीट को मैंने मिक्स मट्टी में मिक्स कर लिया हुआ है। ये सारा का सारा ये मैटर है जो मैंने पहले ही से तैयार कर लिया हुआ है और Seeds भी निकाल के ये Red और ग्रीन के रख लिए हुए हैं। फ्रेंड्स, तमाम मैटर को मैंने मिक्स आउट कर लिया हुआ है। इसमें क्या है कि आप इसको जब अच्छी तरह मिक्स करके इसको थोड़ा सा ऐसे प्रेस आउट कर लें ताकि किसी किस्म की कोई एयर बबल्स बीच में ना रहे। और थोड़ा सा ये पानी है ये भी डाल दें ताकि थोड़ी सी ज़रा जो सा सॉइल है पानी एब्जॉर्ब कर ले। ये Seeds हमने लगाने थोड़े से ये आधा या यहाँ ये, ये आधा या एक इंच तक यहाँ तक है, ये थोड़ा सा यहाँ तक अंदर, क्योंकि मोटे Seeds हैं, कुछ मोटे हैं कुछ थोड़े से बारीक है। ये ये स्टिक की मदद से हम यहाँ थोड़ा सा सुराख कर लेते हैं। ये मेरे गार्डन फ्रेंड्स, ये देखें जैसे ये सारे के सारे ये सात इंच के पॉट में जैसे मैं देख रहे हैं ये मैंने सुराख किया मैं, यानी आधा आधा इंच स्टिक की मदद से मैंने कर लिया हुआ है। अब मैं जस्ट है ये मेरे गार्डन फ्रेंड्स इसके अंदर ये Seeds हैं ये इंसर्ट करूंगा। अब जस्ट ऊपर से मैंने ये ये जो ले, लेयर तैयार की हुई है, ये कोकोपीट और सॉइल को मिक्स किया हुआ है, ये जस्ट ऊपर से ये फिल आउट कर देना है ताकि नमी बाकायदा इसमें बरकरार रहे। ये मेरे गार्डन फ्रेंड इस तरह बस इसी तरह मैं दूसरी तरफ आऊंगा मेरे गार्डन फ्रेंड्स, दूसरी तरफ ही यही मैटर करना है मैंने, यानी साथ साथ ये आप सुराख करते जाए इसी तरह एक एक के आधा इंच के, और साथ साथ ये मेरे गार्डन फ्रेंड्स ये बीच में ये Seeds डालते जाएं। रखें जहां नॉर्मली दो घंटे की सनलाइट, दो से तीन घंटे की सनलाइट लाजमी आए। अब तो टेम्परेचर काफ़ी थोड़ा चेंज आउट हो गया हुआ है, लेकिन अगर मौसम क्लाउडी रहे, अगर बीच में बारिश वगैरह दोबारा अगर सिलसिला रहे तो आप इसको थोड़ा सा जो सनलाइट का ड्यूरेशन है बढ़ा सकते हैं। अगर क्लाउडी एटमॉस्फेयर है आप चार घंटे के लिए दे दें, लाइट दें, क्योंकि सनलाइट का देना बहुत ज़रूरी है सीड जर्मिनेशन के हवाले से। और पानी तब आप दें कि जब इसकी सॉइल ड्राई आउट हो, ओवर वाटरिंग नहीं करनी, वेल ड्रेनेज आपका पॉट होना चाहिए। ये तो सारे बेसिक फैक्टर्स हैं। इसमें भी वही फिल आउट करते हैं मैटर, सारा का सारा मैटर है जस्ट है। और उसके बाद इसको पानी देंगे, पानी देने के बाद बाकी इसकी आपकी केयर है। सीडलिंग के साथ मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स दोबारा आपसे साथ आपके साथ मिलूंगा और उम्मीद करेंगे कि मेरे गार्डनिंग फ्रेंड्स को ये वीडियो पसंद आएगी। Bye Asim Nawaz from Veggies Home Garden.